दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel पर। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur द्वारा जारी किए गए चार नोटिफिकेशन के बारे में। तो दोस्तों, वीडियो के एंड तक बने रहिए और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाल बटन प्रेस कर दें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आपको हर अपडेट जो है टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, कंटिन्यू करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों, यहाँ पे जो है कमीशन ने फाइनल रिजल्ट जो है डिक्लेयर किया है। ये आठ पोस्टों के लिए टोटल जो है टेस्ट कंडक्ट करवाया गया। तो आप जो है कैटेगरी वाइज यहाँ से पोस्टें देख सकते हैं। ये पोस्ट थी आपकी हवलदार इंस्ट्रक्टर की। ओके, हवलदार इंस्ट्रक्टर की ये पोस्ट थी, आप यहाँ से देख सकते हैं मास्टर हवलदार। और ये थी आठ सौ तिहत्तर पोस्ट कोड के लिए। दोस्तों, यहाँ पे तीन हज़ार पंद्रह एप्लीकेशन रिसीव हुए थे, जिनमें से जो है आपके अट्ठानवे एप्लीकेशन जो है प्रोविजनली एडमिट हुए थे। दोस्तों, रिटन एग्जाम जो है इसका चौबीस दो दो हज़ार इक्कीस को हुआ था, जिसमें जो है टोटल अट्ठासी कैंडिडेट जो है अपीयर हुए थे और दस कैंडिडेट जो है एबसेंट थे। दोस्तों, इनका जो है इवैल्यूएशन के लिए अट्ठासी कैंडिडेट को बुलाया गया, डिफरेंट जो पैरामीटर्स सेट किए हैं गवर्नमेंट ने। और ये आपका इवैल्यूएशन हुआ था दो नौ दो हज़ार इक्कीस को। तो फाइनल कंपाइलेशन के बाद जो है आठ पोस्टों के लिए जो है यहाँ पे सिलेक्शन दी गई है। रोल नंबर मेंशन किए हैं, अगर आपने भी इस पोस्ट के लिए अप्लाई किया था तो आप यहाँ से अपना रोल नंबर जो है चेक कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पे हम बात करें तो टोटल जो है आठ कैंडिडेट को सिलेक्ट किया गया है। रोल नंबर मेंशन है, नाम दिया है और टोटल मार्क्स भी यहाँ पे बताए हुए हैं। अगर आपने भी इस टेस्ट के लिए आवेदन किया था तो आप अपना रोल नंबर चेक कर सकते हैं। ओके दोस्तों, ये जो है आपकी वेटिंग पैनल लिस्ट होगी, ठीक है, ये लिस्ट आप देख सकते हैं यहाँ से। ओके, ये है आपकी पोस्ट हवलदार इंस्ट्रक्टर की पोस्ट कोड आठ सौ तिहत्तर के लिए। ओके, ये दोस्तों आपकी हवलदार इंस्ट्रक्टर की कट ऑफ रहेगी, आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। 48.80 जो है आपकी जनरल अनरिजर्व्ड के लिए है, अदर कैटेगरी के आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। ओके, ठीक, ये आप अपडेट आप देख सकते हैं। ये दोस्तों आपके रिटर्न के मार्क्स रहेंगे, ठीक है, यहाँ पे सारे मार्क्स जो है मेंशन किए हुए हैं, कितने मार्क्स जो है आपके रिटर्न में आए हैं, ठीक। दोस्तों, यहाँ पे जो है written objective type screening test का जो है रिजल्ट डिक्लेयर किया है और ये टोटल चार पोस्टों के लिए टेस्ट लिया गया था। स्टेनोटाइपिस्ट का ये एग्ज़ाम था और यहाँ पे स्टेनोटाइपिस्ट की पोस्ट के लिए पोस्ट कोड आठ सौ नवासी एट एट नाइन पोस्ट कोड के लिए अठारह सात दो हज़ार इक्कीस को ये टेस्ट लिया गया था। दोस्तों, यहाँ पे जो है टोटल बाईस सौ तिहत्तर एप्लीकेशन रिसीव्ड हुए थे, जिसमें से इक्कीस सौ सतानवे एप्लीकेशन जो है प्रोविजनली एडमिट हुए थे। दोस्तों, यहाँ पे नौ सौ सैंतीस कैंडिडेट जो हैं अपीयर हुए थे एग्ज़ाम में, बाकी जो थे वो एबसेंट थे और यहाँ पे नौ सौ सैंतीस में से टोटल तिरासी एटी थ्री कैंडिडेट जो हैं रिजल्ट में पास हुए हैं और जो है शॉर्ट फर्दर सिलेक्शन प्रोसेस के लिए जो है ये शॉर्ट लिस्ट किए गए हैं। दोस्तों, यहाँ पे रोल नंबर मेंशन किए हैं, आप अपना रोल नंबर चेक कर सकते हैं।
आगे इनका जो आ, स्किल टेस्ट होगा शॉर्ट हैंड और टाइपिंग, ये होगा 10 जनवरी 2022 को ये टेस्ट रखा गया है H P S S C Hamirpur के कंप्यूटर लैब में। ओके, तो ये आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। अनदर जो यहाँ पे नोटिफिकेशन है, यहाँ पे भी रिटन एग्ज़ाम का जो है रिज़ल्ट डिक्लेयर किया है और ये आपकी पोस्ट थी सीनियर असिस्टेंट अकाउंट्स की पोस्ट कोड सात सौ तिरासी। दोस्तों टोटल तीन पोस्टें रहने वाली हैं और ये एग्ज़ाम हुआ था आपका आठ बारह दो हज़ार बीस को ये एग्ज़ाम हुआ था, तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। ये काफ़ी जो है आपका दिसंबर 2020 में ये टेस्ट हुआ था और अभी जाकर जो है इसका परिणाम निकला है, ठीक है, रिज़ल्ट निकला है स्क्रीनिंग टेस्ट का। दोस्तों अभी आप यहाँ से चेक कर सकते हैं टोटल जो है यहाँ पे जो कैंडिडेट अपीयर हुए थे सिर्फ 93 कैंडिडेट जो है इस टेस्ट में अपीयर हुए थे और यहाँ पे जो है टोटल इनमें से ग्यारह कैंडिडेट जो हैं उनको फर्दर जो सिलेक्शन प्रोसेस है उसके लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है। दोस्तों आगे इनका 15 मार्क्स का जो है इवैल्यूएशन होगा 15 मार्क्स का, जो कि 20 दिसंबर 2021 को रखा गया है, तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। ओके, 20 दिसंबर को इनका इवैल्यूएशन होगा। तो दोस्तों ये भी H P S S C Hamirpur के ओर से नोटिफिकेशन आई है और यहाँ पे जो है वेटिंग पैनल लिस्ट से जो है एक कैंडिडेट को जो है रिकमेंड किया गया है सिलेक्शन के लिए, ठीक है। एग्जिस्टिंग वेटिंग पैनल आठ सौ अठासी पोस्ट कोड स्टैटिकल असिस्टेंट के लिए एक पोस्ट को फिल करने के लिए जो है यहाँ पे रिकमेंड किया गया है। ओके, तो आप ये डिटेल चेक कर सकते हैं, कैंडिडेट का नाम, रोल नंबर और मार्क्स बताए हुए हैं, ठीक। तो ये जो है यहाँ पे रिकमेंडेशन जो है सेंड की गई है कमिश्नर धर्मशाला म्यूनसिपल कॉरपोरेशन को, ठीक। तो दोस्तों ये थी आज की कुछ एक लेटेस्ट रिजल्ट अपडेट्स और रिजल्ट्स जो कि Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur ने डिक्लेयर किए हैं। तो दोस्तों आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दें हमारे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। तो दोस्तों मिलते हैं किसी बड़ी अपडेट में। Till then thank you, good bye दोस्तों।